Hello everyone, welcome to my channel. मैं इस चैनल पर एक और न्यू एनिम को एक्सप्लेन कर रहा हूँ, जो कि बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग और मजेदार है। आप इस एनिमी को देखते होंगे और इसका नाम Throne of seal, और यह एपिसोड जहां रुका है मैं वहीं से स्टार्ट करूंगा। और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अब एपिसोड की शुरुआत में हम हाओ चेन को क्यारेल के एक साथ देखते हैं और यहाँ से एक बहुत ही इंटरेस्टिंग लव स्टोरी की शुरुआत होने वाली है। वैसे तो हमने क्यारेल को पहले भी देखा था, पर वो बिल्कुल एपिसोड के शुरू शुरू में था। दोस्तों, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा देना, क्योंकि हम जो भी वीडियो अपलोड करते हैं आपको वो नोटिफिकेशन के रूप में आएगा, इसलिए आप इस काम को जरूर कर लेना। जहां हाउचने ने उसे कुछ डेमन वुल्फ से बचाया था, तब हाउचेन और क्यारेल दोनों ही छोटे बच्चे थे, पर अब सब कुछ बदल चुका है। अब यह बड़े और काफी पावरफुल हो चुके हैं। और मैं आप सभी को यह भी याद दिला दो, क्यारेल बोल नहीं सकती है, और यह दोनों शुरू से ही एक दूसरे से प्यार करने लगे थे। और यहाँ क्यारेल ने भी इसी टूर्नामेंट में ज्वाइन किया होता है जिसमें हाओ चेन ने किया होता है, और यहीं पर इसकी दूसरी बार मुलाकात होगी। इसके बाद हमें क्यारेल की स्पिरिचुअल बॉडी फ्रॉम को दिखाया जाता है, जिसमें यह अपने साथ कई सारे और अपनी जैसा क्लोन बना सकते हैं, और इसके पावर भी रियल क्यारेल जीतनी ही होती है। इसके बाद हम हाओ चेन विशी को एक साथ में देखते हैं, जो कि सेकंड राउंड की तैयारी के लिए आते हुए होते हैं, क्योंकि इस राउंड में जो भी जरूरत का सामान था वो सिर्फ यहीं पर मिल सकता था। और वहाँ एक बंदा इन्हें सामान दे ही रहा होता है। तभी वहाँ एक ग्रीन हेयर वाला लड़का आता है, जिसे हमने पहले भी देख रखा है और आपने भी इसे पहचान लिया होगा। अब इसे देखकर सामान देने वाला बंदा कहता है, तुम यहाँ क्यों आए हो? तुम्हारे लिए यहाँ कोई जगह नहीं है। जिस पर वो लड़का अपनी सुप्रीम कार्ड उसे दिखाता है, जिसे देखकर वो बंदा ज्यादा शौक हो जाता है और सोचता है, आखिर एक कार्ड इस बच्चे के पास कहाँ से आ गया, क्योंकि यह कार्ड बहुत खास और बहुत महंगा है। और वही लीशीन भी इसे देखकर हैरान होती है, क्योंकि अब यह लड़का पहले से ज्यादा ही हैंडसम हो चुका था और बहुत अमीर भी, जिसे इस पर लड़कियां मरते हैं। अगले सीन में हम हाओ चेन को देखते हैं, जो गुई को देख रहा होता है, जो इस राउंड में उसका अपोनेंट है। और वही गुई हाओ चेन को चढ़ाते हुए कहता है, तुम बहुत कमजोर हो, मैंने तुम्हें उस दिन हराया था। और फिर वो इसी तरह हाओ चेन का मजाक उड़ने लगता है, जिस पर हाओ चेन को बहुत गुस्सा आता है, पर वो अपनी गुस्से पर कंट्रोल करता है और उसकी तरफ ध्यान नहीं देता है। इसके बाद हाओ चेन इसके बीच भयानक फाइट शुरू हो जाती है, जिसमें आप सभी को क्या लगता है कौन जीतेगा? मुझे तो पक्का यकीन है हाओ चेन ही जीतेगा, क्योंकि उसे फाइनल में भी जाना है। और इसके बाद हम एक मूव को देखते हैं, जो कि अपनी फाइट इंतजार करते करते ज्यादा खुश हो रहा होता है। इसके बाद उस मूव की फाइट होती है और वो अपनी पहली अपोनेंट को एक ही बार में हरा देता है और कहता है, यह तो बड़ा मरियल अपोनेंट था। इसके बाद हम हाओ चेन की एक और मूव के साथ एक तगड़ी और एक कमाल की फाइट देखते हैं, और इसी फाइट के साथ यह एपिसोड यहाँ पर खत्म हो जाता है। I hope guys आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी, और अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।